Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में कॉलर वाली कुर्ती की कटिंग करना सीखेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि स्टिचिंग से रिलेटेड नई नई वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए हमने कुर्ती के लिए कपड़ा ले लिया है। बैक और फ्रंट दोनों हमने कपड़े से निकाल कर इस तरीके से रख लिए हैं। ये हमने दोनों पीस साथ में रखे हैं। और इसमें सबसे पहले हमने क्या करना है, आधे इंच पर ये इस तरीके से मार्क लगा लेना है यहाँ से। और इसके बाद हम जितना हमने शोल्डर रखना है हमारी कुर्ती का, ये हमने आठ इंच पर मार्क लगाया है। उसके बाद हमने कमर के लिए मार्क लगाना है, ये हमने सात इंच पर लगाया है। उसके बाद हिप के लिए लगाएँगे पंद्रह इंच पर। ये जो मार्क लगते हैं ये हमारे नॉर्मल कुर्ती में जो मार्क लगते हैं इसी तरीके से हमने इस कुर्ती पर लगाने हैं। इसमें बस दो चेंज होते हैं जो हमारी नॉर्मल कुर्ती होती है, बाकी उसी तरीके से कटिंग होती है। तो देखिए हमने जो मार्क लगाए थे उनको हमने सीधा कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, देखिए इसमें हमने जो हम नॉर्मल कुर्ती में शोल्डर रखते हैं उससे हमने जो ये हम कॉलर वाली कुर्ती बनाएँगे इसमें हमने शोल्डर को बढ़ाना होता है। एक चेंज हमने ये करना होता है। तो देखिए जैसे हमने नॉर्मल कुर्ती में हम सात इंच हम शोल्डर रखेंगे अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग, और अगर हमने ये कुर्ती के नेक पर कॉलर लगानी है तो उसके लिए हमने एक इंच बढ़ा लेना है। ठीक है, ये देखिए हमने ये आठ इंच पर मार्क लगा लिया है। अगर हमने नॉर्मल कुर्ती की कटिंग करनी होती तो हम ये सात इंच पर यहाँ पर शोल्डर के लिए मार्क लगाते, लेकिन हमने ये आठ इंच पर लगाया है क्योंकि हमारी कुर्ती कॉलर वाली है इसलिए। अब देखिए जो हमने आठ इंच पर ये मार्क लगाया था, ये यहाँ से जो चेस्ट के लिए हमारा मार्क लगता है आर्म होल का, यहाँ पर हमने इसको डाउन करना होता है अंदर की साइड। जो ये हमारा आठ इंच का ऊपर शोल्डर पर जो मार्क लगा है इसको हमने नॉर्मल कुर्ती में हम इसको सीधा करते हैं, लेकिन इसमें हमने अंदर की साइड एक इंच डाउन करना होता है। देखिए तो ये हमने मार्क सात इंच पर लगाया है इसको।
और ये इस तरीके से देखिए, जो लाइन होगी ये हमारी तिरछी है, क्योंकि हमने एक इंच अंदर की साइड मार्क इस पर लगाया है। एक इंच हमने अंदर की साइड इसको डाउन किया है, ठीक है। अब हम इस पर जो गोलाई वाले मार्क हैं वो लगाएँगे। देखिए, फ्रंट के लिए हमने एक इंच पर लगाना है लगाना है और बैक के लिए हम लगाएँगे डेढ़ इंच पर, जो हम गोलाई डालते हैं आर्म होल पर, और इनको ऐसे गोलाई की सेफ दे देंगे। देखिए इस तरीके से। तो ये हमारे बैक और फ्रंट दोनों की गोलाई डल चुकी है। वैसे इसकी कटिंग नॉर्मल कुर्ती की तरह ही होती है, इसमें बस एक दो हमने चेंज करने होते हैं। अब हम ये फिटिंग के लिए मार्क लगाएँगे। देखिए तो हमने फिटिंग के लिए साढ़े दस इंच पर ये मार्क लगाया है। आप अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग लगाइए। देखिए अब हिप के लिए लगाएँगे हम, और जो हिप का हमने मार्क लगाया है, हिप को कमर से मिला देंगे। अब जो ये कमर वाला है मार्क, इसको हमने ऐसे सीधा नहीं मिलाना है, यहाँ पर ध्यान देना है एक बार। तो देखिए तीन इंच तक हमने ऐसे इसको सीधा लेकर आना है और फिर इसको मिलाना है। देखिए यहाँ से, और ये यहाँ पर कॉर्नर नहीं बनाना है, इसको गोलाई की सेफ देते हुए हमने इसको मिला देना है। अगर इस तरीके से हम ये मार्क को लगाएँगे इसको, तो इससे हमारे कुर्ती की फिटिंग अच्छी आती है। अब हम मार्जिन के लिए मार्क लगाएँगे, जहाँ से हमने कुर्ती को कटिंग करना है। ये देखिए, अब हमने जो ऊपर की साइड सबसे पहले जो ये आधा इंच पर मार्क लगाया था, यहाँ पर देखेंगे तो देखिए जो हमारी बैक वाली जो पार्ट है उसको हमने आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है, और जो फ्रंट वाला है जो आधा इंच हमने एक्स्ट्रा लिया था इसको हमने ये देखिए कटिंग कर देना है। तो ये जो हमारा आर्म होल है ये साढ़े सात इंच रह गया है, क्योंकि हमने ये आठ इंच लिया था, ये आठ इंच इसी के लिया था कि ऊपर से हमारा आधा इंच कपड़ा निकल जाएगा फ्रंट पार्ट में।
तो देखिए जो बैक पार्ट है उसको हमने एक्स्ट्रा लेना है आधा इंच। ये हमने कॉलर वाली कुर्ती में ही लेना होता है। नॉर्मल कुर्ती में हम बैक पार्ट को एक्स्ट्रा नहीं रखते हैं। ये देखिए इस तरीके से शोल्डर को डाउन कर देंगे। और इसकी कटिंग कर देंगे। यहाँ पर कटिंग करेंगे हम, जो बैक वाली हमारी गोलाई डली हुई है वहाँ से यहाँ पर ध्यान रखना है, यहाँ से भी कटिंग कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिए एक बार। अब जो हमने फ्रंट पार्ट की जो ये कटिंग की हुई है, यहाँ से हमने अपनी कुर्ती की लेंथ रखनी है जितनी हमने तैयार रखनी है। जो बैक वाला हमारा पार्ट है वहाँ से हमने लेंथ नहीं लेनी है, जो फ्रंट पार्ट है वहाँ से हम लेंथ लेंगे। तो अड़तीस इंच हमने लेंथ रखनी है, तो अड़तीस इंच पर हमने ये मार्क लगा दिया है। अब जो हम मार्जिन रखेंगे चाक पर, उसके लिए मार्क लगा लेंगे। ये देखिए जितना हमने घेरा रखना है, घेरे के लिए मार्क लगाएँगे और इसको सीधा कर लेंगे। अब देखिए जो फ्रंट पार्ट में हमने आर्म होल पे जो गोलाई डाली थी उसकी कटिंग करेंगे। देखिए इस तरीके से, ये देखिए। तो देखिए कुर्ती की कटिंग हो चुकी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में। Thank you.